नमस्ते आप देख रहे हैं दी ललन टॉप मैं हूँ शनाली राकेश उमप्रकाश महरा की आटो बायोग्रफी आ रही है दे स्ट्रेंजर इन दे मिरर इस किताब में राकेश ने अपनी फिल्मों से जुड़े कई किस्से बताए हैं ऐसा ही एक मज़ेद आप किस्सा वो है उन्होंने रंग दे वसंती में करन संघानिया वाले किर्दार के लिए कई आक्तर को अप्रूच किया थाउन्होंने सबसे पहले इस रोल के लिए फरहान अक्तर से संपरक किया तब- तक फरहान ने किसी भी फिल्म में आक्टिंग नहीं की थी हाला कि दिल चाहता है कि रिलीस के बाद उन्हें गंभीरता से लिया जाने लगा था. फरहान, राकेश के आक्टिंग करने के ओफर से हैरान और खुश भी थे. हाला कि उन्होंने इस फिल्म में काम नहीं किया. इसके बाद राकेश ने अभिशेक को ये रोल उफर किया. बकॉल राकेश, अभिशेक ने फिल्म का नरेशन सुनकर कहा, जब आपने ये फिल्म उफर की, तो मुझे लगा तुम क्रेजी हो. बगर नरेशन सुनने के बाद मुझे लग रहा है कि आपका दिमाग पूरी तरह से खराब है. कहने का मजब अभिशेक को फिल्म की काहानी कुछ खास पसंद नहीं आई और नरेशन सुनने के बाद उन्हें ऐसा लगा, कि इस फिल्म में उनका सिर्फ सपोर्टिंग रोल है. इसलिए उन्होंने भी रंग दे बसंदी का ओफर ठुगरा दिया. इसके बाद राकेश ने आमिर खान से कहा कि वो इस फिल्म के बारे में रितिक रोशन से बात करें. अब आमिर खान बाकाइदा रितिक के घर पहुँचे. उन्हें रंग दे बसंदी के बारे में बताते हुए कहा, अच्छी फिल्म है? कर ले. मगर रितिक भी ये फिल्म करने को बिल्कुल तयार नहीं हुए. फाइनली करन सिंगारियां वाले रोल के लिए तमिल आक्टर सिधार्थ को साइन किया गया. मशूर फिल्म अडिटर और राकेश की पतनी पी-एस भारती ने कुछी समय पहले तमिल फिल्म बॉइज देखी थी. उसमें उन्हें सिधार्थ का काम बहुत अच्छा लगा था. सिधार्थ की पूरे भोलेपन से वो किरदार निभाजाने वाली जो अदा थी उन्हें पसंद आई थी. उन्हें लगा कि रंग दे बसंती में करन के किरदार का कॉनफ्लिक्ट सिधार्थ पर जचेगा. इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए फिल्म की शूटिंग शुरू होने से एक महीने पहले जन्वरी 2005 में सिधार्थ को रंग दे बसंती के लिए साइन कर लिया गया. राकेश रंग दे बसंती में शारुख खान को भी लेना चाहते थे. वो चाहते थे कि शारुख खान फ्लाइट लेटनिन अजैर आठोड वाला किर्दार नभाया. इस वारे में वो उनसे मिलने के लिए यूएस भी गये थे, जहां शारुख स्वदेश की शूटिंग कर रहे थे. मगर शारुख ने कहा उनके पास जेट्स नहीं. फिर राकेश ने अजैर आठोड के रोल में आर माधवन को साइन कर लिया. मैं हूँ शुनाली, ये खबर आकले लिखी हमारे साथी शुएत आंक ने. देखते रहें दी लललन टॉप, शुक्रिया. दी लललन टॉप, मतलब आपकी खबरें पढ़ने का एक्सपीरियेंस बदलने वाली वेबसाइट, यूट्यूब और फेस्बुक पर भौकाल काटने के बाद, अब बारी है अप की लललन टॉप एप, जो लॉंच होते ही कुछ ही घंटों में बन गया था नमबर वन. वीडियो सबसे पहले, पेस्बुक और यूट्यूब से भी पहले, खबरें और वीडियो का आपको मिलेगा नोटिफिकेशन, बड़ी खबर हो या फिर हो किस से सब आपके फेवरिट सेक्शन आपको हैं बताने, इतना ही नहीं, क्रिकेट मैच का स्कोर और इलाके में मौसम का जोर भी जानिये, आज ही गूगल प्ले स्टोर पर जाईए और दीललन टाउप एप इंस्टॉल कीजिए.